Hello friends, welcome to my channel. और आज मैं लाई हूँ आपके लिए चाट की रेसिपी। ये चना चाट है दोस्तों। तो देखिए, मैंने चने ले लिए थे एक पाव और मैंने इसे रात भर भिगा दिया था। और अब मैंने इसे तीन सीटी लगा दिया है कुकर में और इसे मैंने उबाल लिया है। और ये अच्छे से अब सॉफ्ट हो गया है। बस हम इसे ज़्यादा ओवर कुक नहीं करना है, बस इतना ही कि जितना हम इसको दबाने से हाथ से दब जाए। और इसमें हम हम उबले हुए आलू और टमाटर और प्याज डालेंगे। तो मैंने प्याज एक ले ली थी मीडियम साइज़ की, उसे मैंने चॉप कर लिया। आलू मैंने दो लिया था और उसे उबाल के काट लिया है। और ये है मेरी टमाटर, ये भी मेरे एक पका हुआ टमाटर था, मैंने इसे बारीक बारीक काट लिया है, इसका बीज निकाल लिया है क्योंकि बीज से इसमें पानी ज़्यादा हो जाएगा तो बीज हमें निकाल लेना है। और अब हम इसमें एक नींबू का रस डालेंगे। तो मैंने नींबू लिया है और अब हम इसे निचोड़ लेंगे। पूरा एक खड़े नींबू का रस हम इसमें डालेंगे। तो बस हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं दोस्तों। नींबू का पानी जो हमने डाला है इस, इससे तो इसमें हम अच्छे से इसको पहले मिक्स कर लेंगे ताकि अच्छे से इसमें ये सारे जो है नींबू का रस इसमें अच्छे से मिल जाए। और अब इसमें हम कुछ मसाले डालेंगे। ये मेरा भुना हुआ ज़ीरा का पाउडर है और ये काला नमक है, काली मिर्चों का पाउडर है और चिली फ्लेक्स है। मैंने एक दो तीन मिर्ची मिर्च मैंने लाल मिर्चों को लेकर हल्का सा भून कर उसे कूट लिया है, कुटी हुई मिर्चें हैं मेरी। और अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा इसमें ऐड कर देंगे। आप अपने हिसाब से तीखा खट्टा आप अपने हिसाब से कर सकते हैं इसमें। और काला नमक भी इसमें जाएगा। तो दोस्तों हम इसमें डाल करके थोड़ा सा मसाला हम बचा लेंगे क्योंकि हमें बाद में भी इसको डेकोरेशन के टाइम में हम इसको जो है डालेंगे, तो हम थोड़ा सा मसाला बचा लेंगे। और इसमें अब हमने डाल दिया है सब कुछ। और अब जाएगा इसमें चाट मसाला। तो दोस्तों ये चाट है तो इसमें चाट मसाला ज़रूरी है। तो चाट मसाले से इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। एक चम्मच भर कर मैंने डाला है। और ये है मेरा नॉर्मली नमक जो हम डेली यूज़ करते हैं, तो वो भी हम इसमें डाल देंगे। तो क्योंकि हमने चाट मसाला डाला है और साथ काला नमक डाला है तो हम थोड़ा ही नमक डालेंगे। और ये है मेरी हरी चटनी। तो हरी चटनी मैंने पुदीना और धनिए की पत्ती, मिर्ची और लहसुन को पीस लिया था बारीक और उसे मैंने डाल दिया है। और अब ये है मेरी इमली की चटनी, खट्टी मीठी। तो अगर आपको इमली की चटनी बनाने की रेसिपी का वीडियो चाहिए तो आप मुझे जो है मेरी वीडियो को फॉलो कर सकते हैं। मैंने इसकी वीडियो डाली है, आप देख सकते हैं मेरे चैनल पर। तो बहुत ही मज़ेदार ये चटनी बनकर तैयार होती है दोस्तों। तो आप इसे भी डाल दें चाट में और बहुत ही ज़बरदस्त ये चाट बनकर तैयार होता है। बहुत ही मज़ा आता है खाने में। बच्चे तो इसे बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं क्योंकि इसे हमने बहुत ज़्यादा तीखा नहीं रखा है, अलग से हम इसमें डालेंगे। जिसको आप सर्व करें, आप जो जिसको जैसा पसंद हो उस तरह से आप इसे सर्व कर सकते हैं दोस्तों। तो चाट तो हमारी बिल्कुल बनकर तैयार हो गई है। इसे भी आप डायरेक्ट ऐसे भी खा सकते हैं या ऐसे भी सर्व कर सकते हैं, बच्चों को आप इसी तरह दे सकते हैं। लेकिन अगर आपको सर्व करना है, किसी को देना है तो आप इसे और भी अच्छे से डेकोरेट कर सकते हैं। ये मैंने ली है एक छोटी प्लेट। चाट को जो है सर्व करने के लिए। और इसमें अब हम चाट डालेंगे जो हमने बना कर रखा हुआ है। और इसमें हम ऊपर से भी कुछ मसाले, कुछ चीज़ें डालेंगे जिससे ये बहुत ही टेस्टी, बहुत ही अच्छा बनकर तैयार होता है। तो जो मसाले मैंने बचा लिए थे वो हमें इसमें थोड़ा सा डालेंगे, लेकिन उसके पहले अभी मैं इसमें डाल रही हूँ दही। ये फ्रेश दही है दोस्तों, मैंने इसमें एक चम्मच चीनी डाल के इसे मीठा कर लिया है थोड़ा बहुत, ज़्यादा हमें इसमें चीनी नहीं ऐड करनी है। तो देखिए इसमें दही डालेंगे, बहुत ही अच्छी ये दही और खट्टी मीठी चटनी और दही के साथ ये चाट बहुत ही मज़ेदार लगता है दोस्तों। तो इस तरह आप इसे सर्व करें। प्लेन चाट आप अगर जो कोई पसंद करे तो प्लेन चाट दें, नहीं तो इस तरह से डेकोरेट करके दें, बहुत ही मज़ा आता है खाने में। बहुत ही चटपटी, बहुत ही रसीली ये चाट बनकर तैयार हुई है दोस्तों। तो इस तरह बनाएं, खाएं। और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता हो तो प्लीज़ दोस्तों मेरे चैनल को जो सब्सक्राइब करें अगर आप लोगों ने नहीं किया है, और मेरे चैनल को लाइक शेयर करें मेरे वीडियो को, और कमेंट ज़रूर करिएगा दोस्तों। इस तरह बनाकर आप इसमें हम चाट मसाला डाल रहे हैं तो सारे मसालों को हम ऊपर से एक बार और इसमें स्प्रिंकल कर लेंगे। और ये हमारी चाट ठेले जैसी बहुत ही बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही मस्त ये चाट बनकर तैयार हुई है। तो बहुत ही मज़ेदार है दोस्तों, इसे ज़रूर एक बार अपने घर में ट्राई करें। ठेले पर जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। इस तरह हेल्दी चाट बनाएं, खाएं और इसका मज़ा लें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा और बाय बाय।